गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, सभी का अपने चैनल सक्सेस की नाइटी पे स्वागत करता हूँ। मैं शिवम सर लेके आया हूँ आप लोगों के लिए अध्याय आठ, जीव जनन कैसे करते हैं, हाउ टू ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस। तो इसको चालू करने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है कि जितने भी बच्चे लाइव क्लास को अटेंड नहीं कर पाए हैं तो जल्दी से लाइव क्लास को अटेंड कर लें, जिससे कि सेशन को आगे स्टार्ट किया जाए और जल्दी जल्दी कुछ क्वेश्चन को हल करा जाए। तो सभी बच्चे, जितने भी बच्चे लाइव आ गए उनसे रिक्वेस्ट है सभी बच्चों को फ़ोन करके या एसएमएस के माध्यम से सभी को जल्दी से बता देंगे, जल्दी से वो लाइव क्लास ज्वाइन कर लें। और जितने बच्चे हैं वो पूरी क्लास ज़रूर देखा करिए, ठीक है, पूरा वीडियो देखा करिए, तभी आपको समझ में आएगा, न तो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो पूरा वीडियो देखिए, देखा करिए और सभी बच्चे एक साथ में सभी वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, नहीं पहले क्वेश्चन रहेगा, कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स रहेंगे, फिर उसके बाद में क्वेश्चन आंसर करवाएंगे हम लोग। पहला लिखा हुआ है जनन, प्रजनन कैसे कहते हैं, यानी एक मान के चलिए क्वेश्चन ही लिखा हुआ है। तो पहला टॉपिक प्रजनन, तो वह क्रिया जिसमें वंश वृद्धि की जाती है, अर्थात एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, एक पीढ़ी दूसरी पीढ़ी को जन्म देती है, क्या कहलाता है, प्रजनन कहलाता है। यानी अपने जैसे संतान उत्पन्न करना क्या कहलाता है, प्रजनन कहलाता है। अगला क्या है, विखंडन, तो कोशिकाओं को का एक दो, एक या दो से अधिक भागों में विभाजन होना विखंडन कहलाता है। यानी जब कोशिकाएं एक पार्ट या दो पार्ट में डिवाइड हो जाती हैं, टूट जाती हैं, तो वह पार्ट क्या कहलाता है, विखंडन। वह क्रिया क्या कहलाती है, विखंडन कहलाती है। अगला क्या है, मुकुलन, तो जीव के शरीर के किसी एक भाग पर एक बल्ब जैसी संरचना बन जाती है और जैवपत्रिक जीव से अलग होकर के पूर्ण विकसित होकर के एक जीव का निर्माण करते हैं, जिसे मुकुलन विधि के द्वारा जनन बोला जाता है। आगे हम लोग पढ़ेंगे कि मुकुल की विधि के द्वारा जनन कैसे होता है, ठीक है। तो होता क्या है, जैसे कोई भी मान के चलिए जंतु का शरीर होता है, उसमें बगल में एक नलिका बड बन जाए, बड माने बल्ब जैसी रचना हो जाए, तो उसके माध्यम से एक नए जीव का निर्माण हो, तो वह क्रिया मुकुलन विधि से जनन कहलाती है। आगे है कि पुनरुद्भवन, यानी इसमें जीवों के खोए हुए भाग पुनः बन जाते हैं, जिसे हम लोग पुनरुद्भवन कहते हैं। और मनुष्य के शरीर में सबसे ज़्यादा पुनरुद्भवन की क्षमता मुंह में होती है और सबसे कम पुनरुद्भवन की क्षमता मस्तिष्क में होती है। अगर मस्तिष्क की कोशिकाएं नष्ट हो गई तो जल्दी से निर्माण नहीं होती हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगला वर्धीय जनन किसे कहते हैं, तो पौधों के किसी भी कायिक अंग का, अब जैसे कायिक अंग क्या होता है, पुष्प को छोड़ दीजिए, पुष्प अगर छोड़ दीजिए तो जितने भाग होते हैं सभी कायिक भाग होते हैं, जैसे पत्ती, तना, जड़, ये सभी कायिक पार्ट होते हैं पुष्प को छोड़ करके, याद रखिएगा, ठीक है। अंग का प्रयोग करके नए पौधे के निर्माण करने की विधि क्या कहलाती है, वर्धी जनन कहलाती है। आगे हम लोग इसके बारे में और जानकारी प्राप्त करेंगे। आगे आगे के कटान, कटान क्या होता है, तो इसमें पौधों की एक कटान लेकर नम भूमि में लगाए जाने, लगाए लगाने पर उसमें जड़ें निकल आती जो बढ़कर के एक नए पौधे का निर्माण कर लेते हैं। जैसे हम लोग गुलाब का पौधा लगाते हैं सेम टू सेम उसी तरीके से, यानी कि किसी को काट करके कलम लगाना, ठीक है। लेयरिंग क्या होती है? तो इसमें पौधों की किसी एक शाखा को झुकाकर नम भूमि में दबा दिया जाता है, जिनसे नए जड़ें निकल आती हैं और एक नए पौधे का जन्म होता है। आप लोगों ने देखा होगा कई सारे ऐसे पौधे होते हैं जो फैल करके खुद ब खुद वे उनकी जो तने होती हैं वो ज़मीन में छू जाती हैं और वहाँ से एक नए पौधे का निर्माण हो जाता है, वहाँ जड़ों का निर्माण हो जाता है, तो वह लेयरिंग कहलाती है, ठीक है। अगला क्या है, ग्राफ्टिंग किसे कहते हैं? तो इसमें विभिन्न पौधों के दो भागों को इस प्रकार जोड़ा जाता है कि एक नया पौधा बन जाए, जिसे देखा होगा आप लोगों ने हाइब्रिड पौधा। तो हाइब्रिड पौधा जो होता है वो ग्राफ्टिंग विधि के द्वारा निर्माण किया जाता है। देखा होगा एक पौधे में कई सारे प्रजाति के पुष्प लगे होते हैं, ठीक है, तो वो ग्राफ्टिंग विधि होती है, याद रखिएगा। अगला क्या है कि लैंगिक प्रजनन किसे कहते हैं? जनन की वह प्रक्रिया जिसमें नर और मादा दोनों जननांग भाग लेते हैं, तो इसमें युग्मकों के संयोजन से एक नए जीव की उत्पन्न होती है, तो लैंगिक जनन कहलाती है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज है। अगला क्या है कि पौधों में, पौधों में लैंगिक प्रजनन क्या होता है? तो एक जनन में, सॉरी इस जनन में पुंकेसर नर और स्त्री केसर मादा जननांग भाग लेते हैं। इसमें युग्मनज कई बार सूत्री विभाजन से विभाजित होते हैं, होकर एक नए पौधे को जन्म लेता है, तो यह पौधों में लैंगिक जनन कहलाता है। अगला क्या है कि मनुष्य में लैंगिक जनन किस तरीके से होता है? तो इसमें नर युग्मक शुक्राणु एवं मादा युग्मक अंडाणु के संयोग से एक युग्मनज का निर्माण होता है, यानी जायगोट बनता है, और जिसका भ्रूण विकास के रूप, जिसका विकास भ्रूण के रूप में होता है, इसके पूर्ण विकसित हो जाने पर शिशु का जन्म होता है। यह क्रिया मनुष्य में लैंगिक प्रजनन कहलाती है। आगे बात कर लेते हैं, शुक्राणु क्या होता है? तो शुक्राणु नर युग्मक होता है, याद रखिएगा, ये मनुष्य में पाया जाता है, पुरुषों में पाया जाता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज है। अंडाणु मादा युग्मक होता है, ये कहाँ होता है? स्त्री में पाया जाता है। अगला कि पुंकेसर क्या होता है? पुंकेसर होता है पौधे का नर भाग, ठीक है, पुंकेसर पौधे का नर भाग होता है, नर जनन अंग होता है। तो देखिए ऑप्शन वाले यहाँ पर कैसे बनेगा कि पौधे के नर जननांग भाग को क्या कहा जाता है? तो पुंकेसर कहा जाता है, याद रखिएगा। और पौधे में मादा जननांग भाग क्या होता है? स्त्री केसर होता है, याद रखिएगा, ठीक है। दोनों पार्ट इंपॉर्टेंट चीज, दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने बता दिया है। आगे निषेचन क्या कहलाता है? तो नर युग्मक का मादा युग्मक के साथ संलयन की क्रिया निषेचन की क्रिया कहलाती है, ठीक है। कल मैं आपसे, आप सभी लोग से माफ़ी चाहता हूँ, ठीक है, इंपॉर्टेंट जानकारी बता देता हूँ कि कल मैं आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ, कल मैं क्लास नहीं ले पाया तो रिकॉर्डेड क्लास डालना पड़ा था, इसलिए लाइव क्लास कल नहीं चल पाई थी। सो प्लीज़ आप हम लोग हमको माफ़ कर दीजिएगा, ठीक है। और मैं आज जो है लाइव क्लास चला रहा हूँ, गलत कल थोड़ा सा गलती हो गया, नेटवर्क का काम नहीं कर रहा था, इसलिए मैंने सीधे आप लोगों को अपलोडेड क्लास दिया था, ठीक है। तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ कि आपको लाइव क्लास कल नहीं मिल पाया था, और कल मैथ, कल मैथ की क्लास भी नहीं मिल पाया था क्योंकि बड़ी क्लास हो गई थी वो वाली, ठीक है। तो इसलिए और एक चीज़ मान के चलिए सभी लोग कि आज जो है आप सभी को मैथ क्लास भी मिलेगी और साइंस क्लास भी मिलेगी, दोनों क्लासें आज मिल पाएंगी। और कल संडे, कल आपको कोई क्लास नहीं मिलेगी, ना तो साइंस की क्लास मिलेगी ना ही मैथ की क्लास मिल पाएगी, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं कि पुरुषों में जो जनन अंग होता है तो उसके अंतर्गत कौन कौन चीज़ें आती हैं। उसके अंतर्गत वृषण आता है, नलिकाएँ आती हैं, शुक्रवाहिनियाँ आती हैं, यूरेथ्रा आता है एवं उपजनन अंग यानी शिशिन आता है, ठीक है। शिशिन इसके अंतर्गत आता है, याद रखिएगा। मादा जनन अंग में कौन कौन चीज़ आता है? एक आता है अंडाशय, अंडवाहिनी, योनि, गर्भाशय और योनि द्वार इसके अंतर्गत आता है। आगे क्या है कि प्लेसेंटा किसे कहते हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो मादा और गर्भस्थ शिशु के बीच जैव संबंध बनाने वाला ऊतक प्लेसेंटा कहलाता है, याद रखिएगा। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये, ये मान के चलिए ऑप्शनल में हंड्रेड परसेंट आने की उम्मीद रखता है। इसमें देखिए किस तरीके से प्रश्न बनेगा कि मादा और गर्भस्थ शिशु के बीच जैव संबंध बनाने वाला ऊतक क्या होता है, तो प्लेसेंटा होता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला फिर डीएनए क्या होता है, तो प्रतिकृत, प्रतिकृत की तकनीकी से विभिन्नता उत्पन्न होती है जो स्पीसीज के अस्तित्व के लिए लाभप्रद है। लैंगिक जनन द्वारा विभिन्न अधिक विभिन्नताएं उत्पन्न होती हैं, ठीक है। डीएनए का फुल फॉर्म डीऑक्सी, ठीक है, डीएनए का फुल फॉर्म आप सभी लोग बताइए, ठीक है। इसका आ, क्या होता है बताइएगा आप सभी लोग, कमेंट में कमेंट लिख लिख के भेजिएगा, ठीक है। डीएनए का फुल फॉर्म नहीं, हम नहीं बताएंगे, ठीक है, आप लोग खुद बताइए। आगे क्या है कि यौनारंभ में शरीर में अनेक परिवर्तन आते हैं। उदाहरण के लिए जैसे लड़कियों में स्तन का विकास होना, लड़कों के चेहरों पर बाल, दाढ़ी आदि आना, लैंगिक परिपक्वता के चिन्ह जो होते हैं वो यौनारंभ के इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं। आगे क्या है कि मानव में नर जनन तंत्र में वृषण और शुक्रवाहिनी, ठीक है, शुक्राशय, प्रोटेस्ट प्रोस्टेट ग्रंथि, मूत्रमार्ग तथा शिशिन होते हैं, याद रखिएगा, दोनों चीज़ इंपॉर्टेंट होती हैं। आगे क्या है कि मानव के मादा जनन तंत्र में अंडाशय होता है, डिंब वाहिनी होती है। अब एक चीज़ याद रखिएगा, डिंब वाहिनी किससे संबंधित है, तो मादा जनन अंग से संबंधित है। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न होता है, यहीं पर हम लोग दिक्कत करते हैं। शुक्रवाहिनी, शुक्रवाहिनी कहाँ से, नर जनन अंग से, नर जनन तंत्र से, और डिंबवाहिनी मादा जनन तंत्र से संबंधित होती है। ये दोनों चीज़ इंपॉर्टेंट है, पेपर में आता भी है, याद रखिएगा। आगे क्या है कि मानव में लैंगिक जनन प्रक्रिया में शुक्राणुओं का स्त्री की योनि में स्थानांतरण हो जाता है, जिससे निषेचन डिंबवाहिनी में होता है। तो निषेचन कहाँ हुआ, डिंबवाहिनी में होता है, ठीक है। तो कहाँ पाया जाएगा, मादा जनन तंत्र में पाया जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्या है कि गर्भ निरोधी युक्तियां अपनाकर गर्भधारण को रोका जा सकता है, जैसे कंडोम, गर्भ निरोधी गोलियां, कॉपर टी, तथा अन्य युक्तियाँ इसके उदाहरण होती हैं। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये ऑप्शन में भी पूछा जाता है और कई सारे क्वेश्चन भी इसी ऊपर बनते हैं बड़े वाले, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। इसके आगे आप सभी का चलेगा जो पाठ के अंदर प्रश्न आते हैं, जो एनसीईआरटी क्वेश्चन है पेज नंबर 142 पर, वहाँ पर जो क्वेश्चन पहला लिखा हुआ उसका आंसर देख लेते हैं। आप लोग चाहे तो उसकी नोट बना भी सकते हैं, ठीक है, आप भी नोट बना सकते हैं और याद कर सकते हैं, चूँकि यही प्रश्न आने वाले हैं पेपर में, ठीक है। प्रश्न एक लिखा हुआ कि डीएनए प्रतिकृति का प्रजनन में क्या महत्व होता है, यानी डीएनए का महत्व क्या होता है। तो प्रजनन की मूल घटना है डीएनए की दो प्रतिकृति तैयार करना, ठीक है। प्रतिकृति का मतलब होता है कॉपी करना, ठीक है भैया। जैसे आपके अंदर होगा, आपके मम्मी पापा के अंदर भी वही डीएनए होगा, आपके बाबा के अंदर वही डीएनए होगा। डीएनए एक ही होता है, एक ही जाति में डीएनए एक ही प्रकार का होता है। तभी तो, तभी तो क्या होता है, अगर डीएनए टेस्टिंग कर लिया जाए तो आप और अपने पिता से संबंधित है कि नहीं है, अगर दोनों में एक ही डीएनए पाया जाएगा तो संबंधित है, अगर अलग अलग डीएनए पाएगा तो संबंधित नहीं है। याद रखिएगा, आपके और अपने आपके पिता या माता में जो डीएनए होता है उसका कॉपी होता है, ठीक है। इसके लिए कोशिकाएं रासायनिक अपक्रिया करती हैं, जिसमें डीएनए की दो प्रतिकृति बन जाती हैं, यानी दो कॉपी बन जाती है। इन प्रतिकृतियों को अलग होने के लिए एक अलग कोशिकीय संरचना की आवश्यकता होती है। डीएनए की दो प्रतिकृतियां अलग होकर के दो कोशिकाओं का निर्माण करती हैं। इस प्रकार प्रजनन में दो कोशिकाओं को बनाने के लिए डीएनए प्रतिकृति आवश्यक होती है। और एक ये चीज़ रखिए, याद रखिएगा कि जब हम लोग का निर्माण होता है तब हम लोग एक, एक कोशिका के होते हैं, लेकिन बाद में डिवाइडेशन होता, होता जाता, होता जाता और बहुकोशिक जीवाणु, बहुकोशिकी जीव के रूप में हम लोग बन जाते हैं, ठीक है। तो हमें, हमें भी डीएनए होता है, एक कोशिका में, में भी डीएनए पाया जाता है। तो आपके और आपके मम्मी में जो भी या पापा में जो भी डीएनए है सेम होगा, याद रखिएगा। प्रश्न अगला है कि जीव में विभिन्नता स्पीसीज के लिए दो सॉरी स्पीसीज के लिए तो लाभदायक है, परंतु व्यष्टि के लिए आवश्यक नहीं है, क्यों? इसके बारे में जानकारी लिख लेते हैं कि जीवों में विभिन्नताओं की किसी जीव के अस्तित्व के लिए आवश्यक नहीं होता है, क्योंकि उसके जीवित रहने की कुछ विभिन्नताओं का कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ता है। समानता के आधार पर अधिक अनुकूल होते हैं, लेकिन डीएनए की दो प्रतिकृति बिल्कुल समान नहीं होती है, ठीक है। उसमें कुछ ना कुछ विभिन्नताएं अवश्य होती हैं जो धीरे-धीरे गहरी होती जाती हैं। जनन में होने वाली ये विभिन्नताएं अंतर स्पीशीज के विकास में योगदान देती हैं, जो विकास का आधार बनती हैं। अतः विभिन्नताएं स्पीशीज के उद्भव के लिए आवश्यक हैं, लेकिन जीव के जीवित रहने के लिए कोई मायने नहीं रखता है। विभिन्नता का मतलब क्या होता है, जैसे आपका डीएनए और आपके दोस्त का डीएनए सेम नहीं होगा, अलग-अलग होगा। इसलिए जो विभिन्नता होती है वो नई स्पीसीज के उद्भव के लिए तो आवश्यक होता है, लेकिन जीव के जीवित रहने के लिए कोई महत्व नहीं रखता है, ठीक है।
आप देखिए पेज संख्या 146 पर प्रश्न संख्या लिखा हुआ एक। आप लोग चाहें तो इस क्वेश्चन को भी याद कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं, नोट करते हुए चलते रह सकते हैं, क्योंकि यही प्रश्न आपके एनसीईआरटी वाले महत्वपूर्ण प्रश्न है, यही आपके प्रश्न में आएंगे। प्रश्न नंबर एक लिखा हुआ है कि द्विखंडन बहुखंडन से किस प्रकार से अलग होता है। तो द्विखंडन का मतलब समझ लेते हैं, इस विधि द्वारा कोई जीव एक कोशिका से दो कोशिका में विभाजित हो जाता है तो द्विखंडन होता है। नियमी बात, दो भाग में डिवाइड होना द्विखंडन, और बहु माने बहुत सारे खंड हो जाएंगे। तो इस विधि में एक कोशिकीय जीव अनेक भागों में विभक्त हो जाकर के तथा प्रत्येक भाग एक नए जीव का निर्माण कर लेता है, जैसे मलेरिया परजीवी जिसको प्लाज्मोडियम के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला कि बीजाणु जनन द्वारा जीव से किस प्रकार लाभान्वित होते हैं, ठीक है। बीजाणु जनन से जीव किस प्रकार लाभान्वित होते हैं, तो बहुत से सरल बहुकोशिकीय जीवों के वृंत एक पर एक कैप्सूल जैसी संरचना होती है जिसे बीजाणुधानी कहा जाता है। बीजाणु के चारों ओर एक मोटी भित्ति होती है जो प्रतिकूल परिस्थितियों में उसकी रक्षा करती है, नम सतह के संपर्क में आने पर वृद्धि करने लगती है। वे हल्के तथा गोल होते हैं जिसके कारण आसानी से वातावरण में फैल जाते हैं, ठीक है। तो यह समझ लीजिएगा सभी लोग, अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आएगी तो आप लोग हमसे निश्चिंत होकर के पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर तीन देख लेते हैं इस पेज का, ठीक है। क्या आप कुछ कारण सोच सकते हैं कि जिससे पता चले, पता चलता हो कि जटिल संरचना वाले जीव पुनरुद्भवन द्वारा नई संतान उत्पन्न नहीं कर सकते हैं? तो देख लेते हैं। उत्तर है, जटिल संरचना वाले जीव पुनरुद्भवन द्वारा नई संतति उत्पन्न नहीं कर सकते हैं, क्योंकि क्यों नहीं उत्पन्न कर सकते हैं जटिल संरचना वाले? ऐसे जीव की संरचना अत्यंत जटिल होती है इसलिए नहीं कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट हो जाएगा कि ऐसे जीव में एक विशिष्ट कार्य करने के लिए विशिष्ट अंग और अंगों की आवश्यकता होती है। ऐसे जीव जीवों में श्रम विभाजन होता है, पुनरुद्भवन विशिष्ट कोशिकाओं द्वारा होता है। ऐसी कोशिकाएं जटिल जीवों में नहीं पाई जाती हैं। अरे हम लोग अगर चाहें तो क्या पुनरुद्भवन के द्वारा अपने नई संतान को उत्पन्न कर सकते हैं? तो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग जटिल जीव होते हैं। इसमें क्या होता है, सभी कार्य एक कोई मतलब एक कार्य करने के लिए अब सभी अलग अलग अंग पाए जाते हैं, श्रम विभाजन होता है और क्या होता है, पुनरुद्भवन विशिष्ट कोशिका द्वारा होता है, लेकिन जटिल जीवों में वो नहीं पाया जाता, इसलिए हम लोग नहीं कर सकते हैं, याद रखिएगा। अगला प्रश्न लिखा हुआ है कि कुछ पौधों को उगाने के लिए कायिक प्रवर्धन का प्रयोग क्यों किया जाता है? देख लेते हैं कि कायिक प्रवर्धन के लिए ऐसे पौधों में ही संभव है जिसके जड़, तना तथा पत्ती में नए पौधों को उगाने की क्षमता पाई जाती है। जैसे कि कुछ पौधों के बीज नहीं होते हैं, ऐसे पौधों को केवल कायिक प्रजनन के द्वारा उगाया जा सकता है। उदाहरण, कायिक प्रजनन बीज रहित पौधों को उगाता को उगाना संभव बनाता है। जैसे केला कायिक प्रजनन करके उगाया जाता है क्योंकि केले में बीज नहीं पाए जाते हैं।
नारंगी, संतरा, ठीक है, गुलाब, ये भी कायिक प्रजनन करके उगाया जाता है, जास्मीन और गन्ने के बीज, ठीक है, गन्ने में बीज बनने की क्षमता कम या बिल्कुल नहीं होती है, ऐसे पौधे कायिक प्रवर्धन द्वारा उगाए जाते हैं, ठीक है। आगे क्या है कि डीएनए की प्रतिकृति बनना, बनाना जनन के लिए आवश्यक क्यों होती है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो डीएनए की प्रतिकृति बनना जनन के लिए आवश्यक है, यह जनन के लिए एक मूल घटना होती है। जनक कोशिका की दो कोशिकाएं बनती हैं, ये दोनों प्रतिक्रियाएं अलग होने, अलग होना आवश्यक होता है, तभी जनन हो सकता है। इसके लिए एक अलग से कोशिकीय संरचना आवश्यक है। एक प्रतिक्रिया एक, एक प्रतिकृति नई संरचना में और एक मूल कोशिका में रहती है। इस प्रकार दो प्रतिक्रिया दो नई कोशिकाएं बनने में सहायता करती हैं और जनन होता है। देखिए जनन क्या होता है, जैसे आप और माता पिता, जैसे माता पिता ठीक है ने हमको उत्पन्न किया है तो हम हमें क्या होगा, उनके डीएनए का एक प्रति हमारे में पाया जाएगा और एक फोटो उसी का, मतलब उसी का फोटो कॉपी मम्मी और पापा के अंदर पाया जाएगा। तो दोनों में क्या हो जाती है, डीएनए प्रतिकृत होना जनन के लिए आवश्यक होता है। अगर डीएनए प्रतिकृत नहीं होगा, यानी उनका डीएनए कन्वर्ट नहीं होगा, टूटेगा नहीं, तो हमारा क्या हो जाएगा, जनन नहीं होगा और हम, हम मतलब संतान को उत्पन्न नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए होता है डीएनए प्रतिकृति इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अगला प्रश्न लिखा हुआ एक सौ चौवन पेज संख्या पर है कि परागण क्रिया निषेचन से किस प्रकार अलग होती है। तो याद रखिएगा जो परागण की क्रिया होती है वह पराग कणों का पुंकेसर से, ठीक है, पराग कणों का पुंकेसर से, पराग कणों का पुंकेसर से वर्तिकाग्र पर पहुंचने की क्रिया परागण कहलाती है, ठीक है। आपने देखा होगा, अभी आगे हम उदाहरण से समझेंगे पुष्प के, तब तक के लिए ऐसे समझते हैं पहले। यह अधिकतर कीट, हवा, जल, पक्षी आदि के माध्यम से होता है। यह क्रिया निषेचन से पहले अलग होती है, ठीक है। अब बाद में देखिए जहाँ पर मतलब जब परागकण वर्तिका का वर्तिकाग्र पर पहुंचेंगे तब क्रिया अलग होती है, लेकिन बाद वाली क्रिया निषेचन के तरीके से होती है। फिर बात कर लेते हैं निषेचन क्रिया कहाँ होती है इसमें, तो नर और मादा युग्मक को मिलकर जायगोट की प्रक्रिया बनने को निषेचन क्रिया कहते हैं। इस प्रक्रिया में नर युग्मक को मादा युग्मक से ले जाने का कार्य पराग नलिका के माध्यम से होता है। यह क्रिया परागकण परागण के बाद होती है, ठीक है। अभी हम आगे पुष्प का उदाहरण भी ले लेके समझेंगे, ठीक है। तब तक के लिए आगे देख लेते हैं। ये चीज़ सभी को समझ में आ गया है। तो यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है कि पराग परागण क्या कहलाता है, ठीक है। तो देखिए छोटे छोटे क्वेश्चन बनने के लिए आसार होते हैं। जब परागण, ठीक है, परागण वर्तिकाग्र पर पहुँच करके, ठीक है, वर्तिकाग्र पर पहुँच जाते हैं तो क्रिया क्या कहलाती है, परागण कहलाती है, ठीक है। जब कोई छोटे छोटे परागकण जो होते हैं, आपने देखा होगा, जब कोई पुष्प को छूते हैं और छू के उंगली हटा लेते हैं तो उंगली पे देखा होगा छोटी छोटी रचना लगी रह जाती है, तो वह परागकण कहलाते हैं। और परागकण जब वर्तिकाग्र पर, वर्तिकाग्र पर पहुंच जाते हैं, ठीक है, तो इस क्रिया को परागण कहलाती है, ठीक है। और यह किसके माध्यम से होती है, कीट के माध्यम से होता है। जब कीट कोई बैठता है, ठीक है, तो उसमें वो परागकण चिपक जाते हैं और वो वर्तिकाग्र पर बैठता है तो वहाँ पर चले जाते हैं, या हवा के माध्यम से चले जाते हैं, या जल या पक्षी या फिर मनुष्य के माध्यम से चले जाते हैं, ठीक है।
निषेचन की क्रिया क्या होती है? जब नर और मादा युग्मक, यानी जब जो हमारा पराग परागकण होता है अंडज से जाकर के मिल जाता है मादा युग्मक के, ठीक है, तो वहाँ पर जब बन के तो जायगोट का निर्माण कर लेता है, इससे निषेचन की क्रिया हो जाती है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं शुक्राशय एवं प्रोस्टेट ग्रंथि का क्या भूमिका होती है, ठीक है। तो नर जनन तंत्र में कुछ ग्रंथियां जैसे शुक्राशय एवं प्रोस्टेट ग्रंथियां होती हैं। इन ग्रंथियों के स्राव शुक्राणुओं के साथ मिलते हैं। इस प्रकार शुक्राणु एक द्रव में आ जाते हैं। यह द्रव शुक्राणुओं के स्थानांतरण को आसान बनाता है। यह द्रव शुक्राणुओं को पोषण भी प्रदान कर देता है, ठीक है। फिर से समझ लेते हैं क्या होता है। जो नर जनन तंत्र होता है इसकी कुछ ग्रंथियां जैसे शुक्राशय होती है और प्रोस्टेट प्रोस्टेट ग्रंथियां होती हैं। जब इन ग्रंथियों के स्राव शुक्राणुओं के साथ मिलते हैं, यानी शुक्राणु जो शुक्राणु होते हैं स्राव यानी प्रोस्टेट ग्रंथि और शुक्राशय से जो आ, मतलब स्राव होता है, ठीक है, तो इन ग्रंथियों के जो स्राव होते हैं वो कहाँ मिलते हैं? शुक्राशु शुक्राणुओं के साथ मिलते हैं। तो इस शुक्राणु, ठीक है, इस प्रकार शुक्राणु एक द्रव में आ जाते हैं। जो शुक्राणु होते हैं जिनसे एक मान के चलिए निषेचन की क्रिया होती है, ठीक है, और ये शुक्राणु एक द्रव में आ जाते हैं और इसी द्रव के माध्यम से शुक्राणु का स्थानांतरण यानी एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना, ठीक है, वो रहता है। और यह द्रव शुक्राणुओं को भी पोषण प्रदान करता है, जैसे वीर्य, आप लोगों ने समझ लिया होगा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं कि यौवनारंभ के समय लड़कियों में कौन-कौन से परिवर्तन दिखाई देते हैं। तो स्तनों के आकार में वृद्धि होने लगती है, स्तनाग्र की त्वचा एवं गहरे रंग की हो जाती है, ठीक है, रजोधर्म प्रारंभ होने लगता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि माँ के शरीर में गर्भस्थ भ्रूण को पोषण किस प्रकार प्राप्त होता है, इसके बारे में बात कर लेते हैं कि जो गर्भस्थ यानी जो भ्रूण होता है माँ के पेट के अंदर भ्रूण को यानी बच्चे को भोजन कैसे प्राप्त होता है, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो निषेचन के बाद जब युग्मनज बनता है तो जो धीरे धीरे भ्रूण के रूप में विकसित होने लगता है। फिर उसके बाद में क्या होता है, भ्रूण गर्भाशय की भित्ति से चिपक जाता है। इस प्रक्रिया को इमल इम्प्लेटेशन बोला जाता है, ठीक है, इम्प्लेटेशन बोला जाता है, ठीक है। आगे क्या है कि भ्रूण माता के शरीर से अपना भोजन प्राप्त करता है। इसके लिए एक विशिष्ट प्रकार की ऊतक होती है जिसे हमने पहले आप सभी को बताया था, प्लेसेंटा, ठीक है, प्लेसेंटा होती है के द्वारा होता है। यह तस्तरी नुमा संरचना होती है जो गर्भाशय की भित्ति में घुसा रहता है। माता के गर्भाशय की भित्ति विलय विलाई के आकार की बनी होती है, विलाई से बनी होती है, ठीक है, जो गर्भाशय का क्षेत्रफल बढ़ाता है। विलाई का मतलब क्या होता है, छोटे छोटे अंगुली नुमा सादृश रचना, उंगली नुमा रचना होती है विलाई, ठीक है। वो क्या काम करता है, गर्भाशय को के क्षेत्रफल को बढ़ाने का काम करता है, जिससे भ्रूण को अधिक ग्लूकोज व ऑक्सीजन प्राप्त होता है। इस प्रकार जो भ्रूण होता है वो माता के शरीर में अपना पोषण प्रदान करता है। तो किससे, प्लेसेंटा से प्राप्त करता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि यदि कोई महिला कॉपर टी का उपयोग करके तो उसमें तो सॉरी एक बार फिर, फिर से देख लेते हैं। यदि कोई महिला कॉपर टी का प्रयोग कर रही है तो क्या यह उसकी यौन संचरित रोगों से रक्षा करेगा? नहीं, क्योंकि कॉपर टी जो होता है उसकी यौन संचरित रोगों से रक्षा नहीं करेगी। यह केवल गर्भधारण रोकने की, मतलब यह केवल गर्भधारण होने से रोकती है। जो कॉपर टी होता है ये क्या काम करता है? गर्भधारण रोकने को हेल्प करता है, ठीक है, और यौन रोगों से जो रक्षा नहीं करेगी, ठीक। चलिए पेज संख्या 155 की बात कर लेते हैं। इसमें ऑप्शन वाले हैं, ठीक है, तो ऑप्शन देख लेते हैं इसमें कौन कौन से हैं। पहला लिखा हुआ है कि अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। किसमें होता है? तो मुकुलन के द्वारा ईस्ट में होता है, याद रखिएगा ईस्ट में, ठीक है, ईस्ट में क्या होता है? मुकुल के माध्यम से होता है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं होता है? तो देखिए मादा जनन तंत्र का कौन सा भाग नहीं होगा, क्या होगा? शुक्रवाहिनी, डिंबवाहिनी, गर्भाशय और अंडाशय। तो देखिए अंडाशय मादा में पाया जाएगा भैया, है ना, गर्भाशय भी मादा में पाया जाएगा, डिंबवाहिनी भी मादा में पाई जाएगी, शुक्रवाहिनी नहीं पाई जाएगी, तो यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो अगला क्या है कि परागकोश के, परागकोश में क्या होते हैं? परागकण होते हैं, ठीक है। अब आगे प्रश्न है कि अलैंगिक जनन की अपेक्षा लैंगिक जनन के क्या लाभ होते हैं, या, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो कोशिका विभाजन में डीएनए दो प्रतिकृति, दो प्रतिकृति उत्पन्न करता है, यानी दो कॉपी में डिवाइड हो जाता है, और इन प्रतिकृतियों में मूल कोशिका की डीएनए प्रतिकृति से कुछ विभिन्नताएं होती हैं, हल्का फुल्का भिन्नता होती है क्योंकि माता और पिता दोनों के लक्षण होते हैं। अलैंगिक जनन में केवल डीएनए की प्रतिकृति से सृजन में आई विभिन्नताएं ही होंगी जो परिवर्तन एवं विकास के अवसर को कम प्रदान कम कर देती है। जो अलैंगिक जनन होता है जिसमें लैंगिक संपर्क नहीं होता है, तो इसमें क्या होगा, जो डीएनए की प्रतिकृति है के सृजन में आई विभिन्नताएं ही होंगी, यानी जो अब डीएनए में जो भी हमारी प्रतिकृति वही होगा, ठीक है, जो क्या काम करती है, परिवर्तन एवं विकास के बहुत कम अवसर को प्रदान करती है। यानी लैंगिक जब संपर्क होगा ही नहीं, ठीक है, लैंगिक संपर्क नहीं होगा तो नए परिवर्तन नहीं हो पाएंगे, नया विकास नहीं हो पाएगा, ठीक है। आगे क्या है कि लैंगिक जनन में दो जनन कोशिकाएं समाहित होती हैं, दो प्रकार की जनन कोशिकाएं समाहित होती हैं, अतः डीएनए प्रतिक्रियाओं के संयोजन से विभिन्नताओं के नए संयोजन उत्पन्न होंगे, क्योंकि ये विभिन्नताएं जीवित व्यष्टि के जनन में भाग लेने से आई हैं, अतः हानिकारक नहीं हो सकती हैं। ध्यान रहे, हानिकारक विभिन्नता उत्पन्न होने पर जीव की उत्तरजीविता असंभव होती है। अगर भैया अगर हानिकारक कोई चीज़ आएगा तो हम जो है उत्तरजीविता, ठीक है, असंभव, यानी वो जीवित नहीं रह सकता है। अतः इस नए संयोजन के विकास व परिवर्तन के अवसर कई गुना अधिक होते हैं, ठीक है। जबकि अलैंगिक जनन में संतति अपनी पितृ पीढ़ी से हूबहू मिलती है, ठीक है। इस प्रकार के अलैंगिक जनन की अपेक्षा लैंगिक जनन के जो लाभ होते हैं वो जीव या स्पीशीज के लक्षणों के परिवर्तन, विकास एवं उत्तरजीविता में वृद्धि करता है। अब बात समझिएगा, देखिए जब अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन में सम, बात समझ लीजिए, लैंगिक जनन क्या होता है, ठीक है। देखिए लैंगिक जनन का मतलब है कि लैंगिक पार्ट नर और मादा आपस में मिलेंगे तब लैंगिक जनन होगा। अलैंगिक माने जब लैंगिक नर और मादा पार्ट मिलेंगे नहीं, तो देखिए जो अलैंगिक जनन होगा उसके फलस्वरूप जो संतति उत्पन्न होगी वो हूबहू अपने माता पिता के जैसे गुण वाली होगी, ठीक है, हूबहू अपने पैतृक गुण वाली होगी। अब जो लैंगिक जनन होगा उसमें क्या होगा, जो नई संतान उत्पन्न होगी उसमें माता और पिता दोनों के गुण होंगे, लेकिन वो क्या होगी, विभिन्न हो, भिन्न होगी, ठीक है, अधिक, यानी वो जो उसकी जब क्या कहने का मतलब है कि एक नई प्रकार की खोज निकलेगी। आप लोगों ने देखा होगा जिसे माता और पिता, पिता में क्या है, ठीक है, कोई गुण है और माता में कोई गुण, दोनों का कॉम्बिनेशन हम लोग होते हैं ना, तो सेम टू सेम यही होता है। लैंगिक जनन अलैंगिक जनन से अधिक महत्वपूर्ण होता है, इससे नई विकास होती है, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ प्रश्न। अगर आप सभी को अच्छा लगा हो तो सभी को शेयर करिएगा और सभी लोग वीडियो को लाइक करिएगा। आपसे एक ही हम गुजारिश रहती है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, जब शुरू से देखिए तो आखिरी तक जरूर वीडियो को देखिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अब हम मिलेंगे सभी को साढ़े आठ बजे मैथ की क्लास में, तब तक के लिए लेता हूँ आपसे अलविदा। और जाते जाते ही बता दूँ, अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है तो अपने समस्त दोस्तों तक वीडियो को शेयर करिए, जिससे कि सभी दोस्त आकर के जुड़े अगले दिन, और जितने ज़्यादा ज़्यादा लोग जुड़ेंगे उतने ज़्यादा ज़्यादा उनको शिक्षा प्राप्त हो पाएगा, क्योंकि लॉकडाउन का समय चल रहा है और आप सभी की पढ़ाई नहीं चल पा रही है, ठीक है। इसके लिए हमने आपके लिए एक नई पहल किया है, तो इस पहल में आप लोग जुड़िए, अपना साथ दीजिए और आगे की ओर बढ़िए, ठीक है। तो आपसे लेता हूँ विदा, फिर मिलूंगा अभी थोड़ी देर में साढ़े आठ बजे, तब तक के लिए गुड बाय।